नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल के एक और नई वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त गिरीश। दोस्तों, आप लोग कई तरह के सवाल मुझे भेजते रहते हैं और मेरी कोशिश रहती है हर सवाल का रिप्लाई करूं, और मुझे लगता है कि इस सवाल के ऊपर वीडियो बनाकर आपको प्रैक्टिकली समझाना चाहिए तो मैं वीडियो भी बनाता हूं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे एक मित्र का सवाल है कि उनका कहना है कि मेरी गाड़ी की जो स्टीयरिंग व्हील है उसमें से आवाज़ आती है, और ये जो आवाज़ है तब आती है जब इग्निशन में से की मैं बाहर निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों उनका कहना है कि मेरी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, क्या ये नॉर्मल है या फिर कोई इशू है। तो यहाँ पर दोस्तों हम इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो आप अगर देखेंगे दोस्तों तो अभी मेरी गाड़ी की जो स्टीयरिंग व्हील है वो लॉक है, और मैं जैसे ही इग्निशन में की लगा के इसे अनलॉक करूँगा, देखिए मैंने अनलॉक कर दिया है, और अभी आप इसको हिलाएंगे तो कोई आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, मैं आपको माइक से सुनाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर माइक रखता हूँ तो यहाँ पर आप सुन पा रहे होंगे। मैं यहाँ पर माइक लटका देता हूँ क्योंकि एक हाथ में मैं कैमरा पकड़ा हुआ हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं माइक को इस तरह से लटका दिया है मैंने, और अभी मैं घुमा रहा हूँ, देखिए तो कोई भी आवाज़ आपको नहीं आ रही होगी। और जैसे ही मैं की को बाहर निकाल लेता हूँ और अब घुमाऊंगा तो आप सुन रहे होंगे एक चट चट की आवाज़ आ रही है। और जैसे ही मैं की को फिर से लगाऊंगा, देखिए की को इंसर्ट कर दिया है, तो अभी कोई भी आवाज़ नहीं आ रही होगी। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी गाड़ी की स्टीयरिंग व्हील एकदम सही है, इसमें कोई भी इशू नहीं है। एक्चुअली जब हम की को निकाल लेते हैं तो हमारी गाड़ी का जो स्टीयरिंग व्हील को लॉक करने का जो मैकेनिज्म होता है, जो कि एक स्प्रिंग मैकेनिज्म के द्वारा काम करता है, और इसके अंदर एक दांते होते हैं जिसमें ये फंस जाता है। जैसे ही हम स्टीयरिंग को घुमाते हैं तो वो पत्ती जो होती है स्टीयरिंग व्हील को लॉक करने वाली, वो जो है आवाज़ करती है क्योंकि वो दांतों पे चलती है। और जैसे ही हमारी स्टीयरिंग व्हील लॉक हो जाती है तो फिर वो आवाज़ बंद हो जाती है। तो यहाँ पर जो है जैसे ही मैं की को इंसर्ट करके स्टीयरिंग व्हील को अनलॉक कर लेता हूँ, देखिए मैंने अनलॉक कर लिया है, तो वो फिर वो आवाज़ फिर नहीं आएगी, तो वो आवाज़ फिर नहीं आएगी। देखिए कोई आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। और जैसे ही मैं इग्निशन से की निकाल लूँगा तो वो आवाज़ फिर से आने लग जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप समझ गए होंगे जो लॉक मैकेनिज्म होता है उसकी पत्ती की आवाज़ होती है, लॉक की आवाज़ होती है, बाकी स्टीयरिंग व्हील में कोई भी इशू नहीं है। उम्मीद है आपका डाउट क्लियर हो गया होगा, और ये सभी गाड़ियों में होता है लगभग। तो मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ। तब तक वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।